तो आज के वीडियो में हम क्या सिखेंगे? आज के वीडियो में हम पहले यू साउंड वर्द्स रिवाइस करेंगे उसके बाद यू साउंड सेंटेंसी सीखेंगे ओके चिल्रन चलो तो शुरू करते हैं फिर्स्ट वीडियो में यू बी वर्द्स फोनेटिकली अब ऐसे वर्द्स देखेंगे जिसमें यू और भी आते हैं ओके लेट्स सी दो फिर्स्ट पिच्चर फिर्स्ट पिच्चर कौन सा है टब टी यू बी टब टब मतलब ये कौन सा टब है बाथ टब है देखो कितना सारा फोम है उसमें बैठके नहाते है कितना मज़ा आता है है ना नाव नेक्स्ट पिच्चर कौन सा है अरे वाँ ये तो है कब सी यू बी कब कब मतलब लायन का छोटा छोटा बेबी है ना तो देखो कब तो कितना क्यूट है ओके नाव चिल्रेन लेट्स मूँव टू नेक्स सेट अफ वर्स यू जी फोनेटिकली बोलेंगे अग तो इसमें कौन से कौन से वर्स है जे यू जी जग जग मतलब जिसमें हम पानी भरते हैं और नेक्स्ट वर्ड है मग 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 में हम क्या पीते हैं दूद पीते हैं ना और दूद पीने से बहुत सारी ताकत आती हैं आप लोग तू टाइम्स पीते हो ना दूद वेरी गुड चुररन Now we move to the next set of words यू एन अ न तो इसमें हम words देखेंगे कौन से कौन से हैं First word कौन सा है सन स यू एन सन स अ न सन सन मतलब सूरज दादा हमें सन क्या देता है लाइट देता है हीट देता है है ना और सूरज दादा दिन में आते है और सुबह में आके शाम को चले जाते है Next word है बन B-U-N बन ब-O-N बन ये क्या है बच्चो बन आप पाओ भाजी खाते हो ना वही बन है बर्गर में भी उस करते है है ना यम्मी यम्मी और नेक्स्ट वर्ड है U-T उसके वर्ड्स देखेंगे अ-ट फर्स्ट पिच्चर है नट का N-U-T नट न-अ-ट नट नट मतलब सारे ड्राइफ फ्रूट्स नट्स होते है और नट्स खाने से हमें बहुत ताकत आती है नेक्स्ट वर्ड है कट C-U-T कट कट मतलब काटना क-अ-ट-कट देखो ये बॉय कैसे काट रहा है बड़ी-बड़ी सीजर से कटिंग करता है है ना ओके नाओ लेट्स रिवाइज सम मोर वर्ड्स वर्ड्स वीट U-G अ-ग मग M-U-G मग जग J-U-G जग टग T-U-G टग नाओ वी मोव तो U-B वर्ड्स अ-ब उसमें हम देखेंगे कौन से वर्ड्स है C-U-B कब R-U-B रब T-U-B तब अभी नेक्स वर्ड्स U-T वाले और तब C-U-T कर्ट N-U-T नाइट H-U-T हाट और नेक्स है U-N और ना इसमें कौन से कौन से वर्ड्स है F-U-N फान R-U-N रण B-U-N बान Now, children, let's move to the next page U-Sound Sentences आज हम सिखेंगे U-Sound Sentences Listen, Read and Match हमें सुनना है पढ़ना है और फिर हमें पिच्चर्स देखके उसके साथ Matching करना है Okay, children तो पहले हम सब पिच्चर्स देखते है ये है बड़ा सा टर्म और उसके अंदर कौन है अरे ये तो कब है Next पिच्चर है जग और जग के अंदर क्या है बन है थर्ड पिच्चर क्या है अरे ये तो है पप और पप के हाथ में क्या है माग Next पिच्चर क्या है अरे ये कौन है एक गर्ल है वो क्या कर रही है कट कर रही है नट को है ना और नेक्स्ट पिच्चर क्या है देखो देखो कितना मज़ा आ रहा है इनको है ना ये सब मज़ा कर रहा है और नेक्स्ट पिच्चर क्या है एक गर्ल दड़के जा रही है रनिंग कर रही है कहां जाएगी हट के पास है ना तो चलो सेंटेंसिज रीड करते है फर्स सेंटेंस है अ बान इन अ जग फिर से पढ़ते है अ बान इन अ जग तो हम उसको डुण देंगे पिच्चर को ये रहा ये बान है वो जग के अंदर है तो ये वाले सेंटेंस को हम ये पिच्चर के साथ मैच करेंगे ऐसे आपने किया बच्चो वेरी गूड नाव लेट्स रीड दे सेकेंड सेंटेंस तो हमने पहले पिच्चर देखे हैं ना उसमें से जो पिच्चर में कब टब के अंदर है उसके साथ हम मैच करेंगे तो ये सेंटेंस को हम ये पिच्चर के साथ मैच करेंगे ऐसे नाव लेट्स रीड दे थार्ड सेंटेंस कट द नट लेट्स रीड इट अगें कट द नट नट को कौन कात रहा है ये गर्ल कात रही है तो ये सेंटेंस को हम इसके साथ मैच करेंगे ऐसे ओके चिल्रन नाव लेट्स रीड द नेक्स सेंटेंस राण टू द हट लेट्स रीड इट अगें राण टू द हट दाड के हट के तरफ जाना है तो कौन भाग रहा है हट की और ये जो गर्ल है वो हट के पास दाड रही है तो ये सेंटेंस को हम ये पिच्चर के साथ मैच करेंगे ऐसे Now the next sentence is Have fun फिर से पढ़ते है Have fun कौन मजा कर रहा है देखो ये पिच्चर में ये बॉज और गर्ल खेल रहे है They are having fun तो ये सेंटेंस को हम ये पिच्चर के साथ मैच करेंगे ऐसे And now we will be reading the last sentence A pup with a mug कौन है बाई? ये पप है वो मग के साथ खड़ा है Okay, so let's join this sentence with this picture essay Okay children, have you finished matching? Very good Now let's write some U sound words in our notebook Open your four line notebook And write date and CW on top Okay, now we will be writing some U sound words First word है B-U-S Bus B-U-S Bus आप बस में बैठे हो कैसा मज़ा आता है? है ना? और बस का हॉन कैसे बचता है? POM POM Right? Now let's move to the next word Next word है T-U-B TUB T-U-B TUB TUB में कैसे नाने को मज़ा आता है? और मम्मी अंदर कपड़े भी रखती है वरतन भी रखती है और हम उससे नाते भी है टब में बैठके है ना? और थर्ड वर्ड है C-U-P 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 में मम्मी पापा चाई पीते हैं कॉफी पीते हैं ओके Now we move to the next word B-U-N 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 A-S-U-N S-U-N S-U-N Sण मतलब Sूरत-दादा Jų हमें रोश्नी देता है है ना? Tो You have to complete writing All these five words In your notebook Chalhou एक बार और पढ़ते हैं कौन से words है B-U-S यह पाचो वर्द्स आपको पूरी लाइन यहां तक कम्प्लीट करने है ओके चिल्रन, you will be completing all the five words in your notebook चिल्रन, take out your Hello Colors book आज हम उसमें हट में कलर करेंगे ओके चिल्रन, so take out page number eight और हम हट के पिच्चर में कलर करेंगे write date and cw on top use your crayons and color the हट as shown below चलो, आप अपना कलर बॉक्स निकाल दो निकाला है very good children तो हम कौन से कौन से कलर करेंगे हट में देखो, जो कलर्स दिये है हमको वही कलर करना है ओके, उपर रूफ में कौन सा कलर है red कलर तो रूफ में हम कौन सा कलर करेंगे यहाँ red कलर करेंगे आप दिरे दिरे कलर करना ताकि बाहर ना जाए You have to color the heart neatly अच्छे से कलर शुरू करो दिरे दिरे अच्छे से पूरा यहां तक आपको complete करना है Next color है yellow color यह जो सब यहां जगा है वहां आपको yellow color करना है Okay, so children are you coloring with me? आप color कर रहे हो Very good यहां yellow करेंगे फिर यहां भी yellow करेंगे और हमारा picture अच्छे से complete करेंगे Next है door Door में कौन सा color है? Green color So children, take out your green color and color the door ऐसे हम यहां पे green color से color करेंगे Okay, order भी complete करेंगे उसके बाद यहां नीचे कौन सा color है? Red color So fill up your red color and complete the picture देखो, हमारी हट complete हो गई आपने भी complete कर लिया picture Very good children So now we will be meeting in our next class Bye Bye